नमस्कार, मैं हूं satyapal और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080, आज ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि और दिन मंगलवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 30 मई सन 2023। आइए सबसे पहले एक नजर डाल लेते हैं दिन भर की सुर्खियों पर। Haryana में दो और सड़कों की मंजूरी मिली, तिरपन करोड़ रुपए का खर्च, पांच जिलों को पहुंचेगा फायदा, हिसार एलिवेटेड रोड का काम भी होगा शुरू। Haryana के किसानों के लिए अच्छी खबर, करें लाखों रुपए की कमाई, बताएंगे पूरी अपडेट। पानीपत में आई डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पर भर्ती, बताएंगे पूरी खबर। पीएम ने नॉर्थ ईस्ट की पहली वंदे भारत को हरी झंडी दिखाई, गुवाहाटी से न्यू जलपाईगुड़ी के बीच चलेगी 411 किलोमीटर का सफर, साढ़े पांच घंटे में पूरा करेगी ट्रेन। इसरो का नेविगेशन सैटेलाइट एनवीएस जीरो एक लॉन्च, मोबाइल लोकेशन बेहतर होगी, आर्मी को दुश्मनों के ठिकानों की सटीक जानकारी मिल पाएगी। आईपीएल 2023 मैच अपडेट, जडेजा ने आखिरी गेंद पर चौका जमाकर चेन्नई को जिताया, पांचवी बार चेन्नई चैंपियन बनी, धोनी ने की रोहित शर्मा की बराबरी। और अब खबरें विस्तार से। Haryana में जून महीने में मौसम को लेकर अच्छी खबर नहीं है। इस बार बानवे फीसदी बारिश कम होने के आसार जताए गए हैं। इसका सीधा असर राज्य में होने वाली धान की रोपाई पर पड़ेगा। हालांकि मई महीने में सामान्य से इकहत्तर प्रतिशत ज्यादा बारिश दर्ज की गई है। बारिश कम होने के कारण राज्य में एक जून के बाद गर्मी बढ़ेगी। जून की शुरुआत होते ही नौतपा में अधिकतम तापमान बढ़ना शुरू हो जाएगा। Haryana में पच्चीस मई से शुरू हुए नौतपा का असर अभी तक दिख नहीं रहा है। मौसम विभाग की माने तो Haryana में एक जून तक ऐसे ही मौसम रहेगा। Haryana के सोलह जिलों में मौसम को लेकर चंडीगढ़ आईएमडी ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। विभाग की ओर से कहा गया है कि इन जिलों में साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलेंगी, जो तूफान की श्रेणी में आती है। साथ ही गरज व चमक के साथ बारिश होगी। मौसम विभाग की ओर से तीस मई को उत्तर Haryana के पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, कैथल और करनाल में खूब बारिश की संभावना जताई गई है। अन्य जिलों में तेज हवाएं चलने के साथ साथ कुछ एक स्थानों पर बारिश के आसार बने हुए हैं। दिल्ली एनसीआर में तीस और इकतीस मई के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान ओले गिरने की भी संभावना जताई गई है। Haryana के जींद जिले में खटका टोल प्लाजा को वाहनों के लिए टोल फ्री करके किसान यहां अनिश्चितकालीन धरने पर बैठ गए हैं। धरने पर किसानों ने मीटिंग की और वक्ताओं ने कहा कि खिलाड़ियों के आह्वान पर वह कोई भी बड़ा फैसला ले सकते हैं। एक कॉल पर दिल्ली को चारों तरफ से घेर लिया जाएगा। दिल्ली में दूध, फल, सब्जी की सप्लाई रोक दी जाएगी। कंडेला खाप के प्रधान ओम प्रकाश कंडेला, खेड़ा खाप के प्रधान सतबीर बरसोला ने कहा कि खटका टोल को अनिश्चित काल के लिए फ्री करवा दिया गया है। अब Haryana को जाम करने, दिल्ली को घेरने जैसे बड़े फैसले लेने पड़ेंगे। कहा कि दिल्ली में रविवार को जिस तरह से सरकार ने बर्बरता दिखाई है वह कतई सहन नहीं की जाएगी। जंतर मंतर पर रविवार को पुलिस से हुई झड़प के बाद पहलवान सोमवार को दिल्ली से रवाना हो गए। पुलिस ने कहा कि हमने अड़तीस दिन से धरना दे रहे पहलवानों को हर मुमकिन सुविधा दी थी, लेकिन रविवार को इन लोगों ने कानून तोड़ा है। वहीं deputy police commissioner Suman Nalwa ने कहा कि अगर पहलवानों ने अगली बार धरने की इजाजत मांगी तो हम उन्हें जंतर मंतर पर नहीं बल्कि दूसरी जगह पर भेजेंगे। दरअसल रविवार को झड़प के बाद रेसलर साक्षी ने कहा था कि अब जंतर मंतर पर सत्याग्रह करेंगे। रविवार को नई संसद के सामने महिला महापंचायत बुलाई गई थी। रेसलर्स ने वहां जाने के लिए मार्च निकाला और बैरिकेड्स भी तोड़े। इस दौरान पुलिस के साथ झड़प हुई थी। इसके बाद विनेश फोगाट, साक्षी मलिक, बजरंग पुनिया समेत कई पहलवानों को हिरासत में लिया गया। हालांकि बाद में उन्हें रिहा भी कर दिया गया। दिल्ली पुलिस ने पहलवानों समेत 109 लोगों पर एफआईआर दर्ज की है। इन पर दंगा फैलाने, सरकारी काम में बाधा डालने जैसे आरोप लगाए गए हैं। Haryana सरकार ने प्रॉपर्टी टैक्स की राशि 31 जुलाई 2023 तक जमा कराने पर ब्याज राशि में 30 फीसदी तक छूट देने का निर्णय लिया है। पहले यह छूट 10 फीसदी थी। सरकार की ओर से ब्याज छूट में 20 फीसदी की वृद्धि कर दी गई है। इससे शहरी क्षेत्रों में रहने वाले सभी वर्गों को काफी राहत मिलेगी। जिन नागरिकों का प्रॉपर्टी टैक्स बकाया है वे प्रॉपर्टी टैक्स जमा कराकर सरकार की इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। देश के चार राज्यों के चुनावी कैंपेन का आम आदमी पार्टी यानी आप Haryana से आगाज करने जा रही है। पार्टी ने इसके लिए 8 जून को राज्य की राजनीति का केंद्र बिंदु कहे जाने वाले जींद में एक मेगा रोड शो का आयोजन किया गया है। इस रैली में पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल भी शिरकत करेंगे। पार्टी के सूत्रों का कहना है कि इस रैली में Haryana के बड़े चेहरों के साथ ही पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी मौजूद रहेंगे। आम आदमी पार्टी देश के चार राज्य Haryana, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर फोकस कर रही है। हालांकि Haryana से पहले तीन राज्यों में इसी साल विधानसभा चुनाव होंगे। चुनावी कैंपेन के लिए आम आदमी पार्टी ने Haryana को ही क्यों चुना है, इसकी कुछ खास वजह भी है। दरअसल Haryana में सत्ता विरोधी लहर भी चल रही है, जिसका फायदा चुनाव में अन्य पार्टियों का भी होगा। इसके अलावा अरविंद केजरीवाल का गृह राज्य Haryana ही है। Haryana के कॉलेज में पढ़ने वाले युवाओं को समाज सेवा के लिए भी नंबर मिलेंगे। Haryana उच्च शिक्षा विभाग ने ड्रॉप आउट युवाओं का पता लगाने के लिए कॉलेज स्टूडेंट्स की ड्यूटी लगाई है। इसके लिए उन्हें राष्ट्रीय सेवा योजना यानी एनएसएस के तहत पांच अंक दिए जाएंगे। स्टूडेंट्स को यह पता लगाना होगा कि राज्य में 18 से लेकर 25 साल तक के ऐसे कितने युवा हैं जो कॉलेज छोड़कर खाली बैठे हुए हैं। दरअसल सरकार चाहती है कि राज्य में कॉलेज छोड़कर घर बैठे युवाओं को वापस उच्च शिक्षा से जोड़ा जाए या इसके बाद सरकार इन युवाओं को उनकी रुचि के आधार पर उन्हें रोजगार के लिए प्रशिक्षण दिलाने का काम करेगी। सर्वे के इस काम में तेजी आ सके इसके लिए कॉलेजों, यूनिवर्सिटी को सर्वे स्टूडेंट्स की संख्या बढ़ाने को कहा गया है। हालांकि स्कूल के प्रोफेसर इसका विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है कि इससे बच्चों की पढ़ाई बाधित होगी। चौधरी चरण सिंह Haryana कृषि विश्वविद्यालय ने घिया की नई किस्म जी एच बाईस तैयार की है। इस किस्म का प्रति एकड़ उत्पादन की बात करें तो 100 से 120 क्विंटल तक है। इसी के साथ किसान हाइब्रिड एच बी एच किस्म लगाकर 130 से 140 क्विंटल घिया प्रति एकड़ उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। यदि किसान मचान विधि से घिया की फसल उगाते हैं तो वे प्रति एकड़ 15 प्रतिशत तक अधिक मुनाफा भी ले सकते हैं। मचान विधि से घिया की फसल लगाने पर परागण अधिक होता है। इसी के साथ घिया का आकार, रंग व उसकी गुणवत्ता भी बेहतर होती है। बरसात के मौसम में मचान विधि से लगाई गई घिया जल भराव से बच जाती है, जिससे इसमें रोग भी नहीं आते। मचान विधि से घिया लगाने पर Haryana सरकार किसानों को अनुदान भी दे रही है। घिया की बिजाई के लिए प्रति एकड़ डेढ़ किलोग्राम बीज पर्याप्त रहता है। घिया की बिजाई के लिए उठी हुई क्यारियां बनाए, जिससे बरसात के मौसम में जल भराव न हो। लाइन से लाइन की दूरी की बात करें तो ढाई मीटर रखें और पौधे से पौधे की दूरी साठ सेंटीमीटर रखें। एक साथ दो पौधे लगाएं, बाद में स्वस्थ पौधे को रखें और कमजोर पौधे को उखाड़ फेंकें। घिया के लिए प्रति एकड़ 20 किलोग्राम शुद्ध नाइट्रोजन, 10 किलोग्राम फास्फोरस और 10 किलोग्राम पोटाश प्रति एकड़ डालें। फास्फोरस और पोटाश घिया की बिजाई के समय खेत में डाल दें। एक तिहाई नाइट्रोजन बिजाई के समय और बाकी दो तिहाई नाइट्रोजन फूल आने व फल आने के समय डाल दें। सड़े हुई काली गोबर की खाद प्रत्येक पौधे के पास एक मुट्ठी डाल दें। भारतीय रेलवे ने यात्रियों की सुविधा को देखते हुए अंबाला से लेकर 1 जून से दिल्ली कटरा व उधमपुर के बीच दो साप्ताहिक समर स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला लिया है। नई दिल्ली श्री माता वैष्णो देवी कटरा स्पेशल ट्रेन 2 जून से 30 जून 2023 प्रत्येक शुक्रवार को चलेगी। ट्रेन नई दिल्ली से रात सवा ग्यारह बजे चलकर अगले दिन सुबह ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर श्री माता वैष्णो देवी कटरा पहुंच जाएगी। वहीं वापसी में यही ट्रेन तीन जून से एक जुलाई तक प्रत्येक शनिवार को चलेगी। ट्रेन श्री माता वैष्णो देवी कटरा से शाम साढ़े छह बजे प्रस्थान करके अगले दिन सुबह छह बजकर पचास मिनट पर नई दिल्ली पहुंचेगी। वहीं दूसरी ट्रेन की बात करें तो नई दिल्ली उधमपुर एक से उनतीस जून तक प्रत्येक गुरुवार को नई दिल्ली से रात सवा ग्यारह बजे प्रस्थान कर अगले दिन सुबह दस बजकर पचपन मिनट पर उधमपुर पहुंचेगी। वापसी में यही ट्रेन उधमपुर नई दिल्ली दो से तीस जून तक प्रत्येक शुक्रवार को उधमपुर से शाम सात बजे प्रस्थान करके अगले दिन सुबह छह बजकर पचास मिनट पर नई दिल्ली पहुंच जाएगी। रेलवे ने इन गाड़ियों के लिए काउंटर और ऑनलाइन बुकिंग शुरू कर दी है। Haryana रोडवेज साझा मोर्चा के आह्वान पर अंबाला में रोडवेज कर्मचारी दो घंटे कामकाज ठप कर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। कर्मचारी ऑनलाइन ट्रांसफर पॉलिसी का विरोध कर रहे हैं। प्रदर्शन के दौरान 20 से अधिक रूटों पर बस सेवा प्रभावित रही। ट्रांसफर पॉलिसी के विरोध में उतरे Haryana रोडवेज साझा मोर्चा ने फैसला वापस न लेने पर 11 जून को फरीदाबाद में परिवहन मंत्री के आवास पर घेराव करने की भी चेतावनी दी है। यही नहीं, फिर भी सरकार अगर कोई कदम नहीं उठाती है तो छब्बीस जून को प्रदेश भर में चक्का जाम करने का ऐलान किया गया है। कर्मचारी नेताओं ने कहा कि सरकार द्वारा पॉलिसी जारी करके कर्मचारियों को यह बताया गया था कि जो कर्मचारी स्वेच्छा से यानी कि अपनी इच्छा से अपना तबादला चाहता है वह तबादला पोर्टल पर जाकर अपनी स्वेच्छा हाँ को चुने और जो कर्मचारी तबादला नहीं चाहता है वह अपनी स्वेच्छा ना को चुने। कर्मचारियों ने बताया कि जब उन्होंने हाँ के ऑप्शन को चुनकर अपने स्टेशन का सिलेक्शन किया तो पोर्टल पर स्टेशन ही उपलब्ध नहीं है। इसकी वजह से कर्मचारी स्वेच्छा से वंचित रह गए हैं। साथ ही कर्मचारियों को 200-200 किलोमीटर दूर भेजा जा रहा है। बीमारी से पीड़ित कर्मचारियों को भी इसमें कोई रियायत नहीं दी गई है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने अपने मंत्रिमंडल के सहयोगियों और संगठन के पदाधिकारियों को लेकर विपक्ष को करारा जवाब देने के साथ साथ केंद्र की मोदी सरकार के नौ साल का जश्न मनाने की पूरी तैयारी कर ली है। इसी क्रम में सोमवार को IT park स्थित एक निजी बड़े होटल में मीडिया से रूबरू होने की तैयारी के साथ ही मोदी सरकार की नौ साल की उपलब्धि और कांग्रेस शासनकाल में भ्रष्टाचार घोटालों में परिवारवाद, क्षेत्रवाद, जातिवाद, भाई भतीजावाद जैसे विषयों को लेकर भाजपा के नेता कांग्रेस, इनेलो और आम आदमी पार्टी के भ्रष्टाचार संबंधी मामलों को जनता के सामने रखेंगे। राज्य सरकार के मुखिया मनोहर लाल खट्टर विपक्ष पर हमला करने के साथ साथ लोकसभा और विधानसभा चुनाव की तैयारी के साथ मैदान में उतरेंगे। कुल मिलाकर लोकसभा चुनाव 2024 और Haryana में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर चुनावी मोड में भाजपा के सियासी दिग्गजों ने विपक्ष की तैयारी से पहले ही बिगुल बजा दिया है।
गत 11 व 12 मई को दो दिन अनाज मंडियों में हैफेड की ओर से प्रदेश सरकार के आदेशों पर आनन फानन में भारी मात्रा में सरसों की सरकारी खरीद समर्थन मूल्य पर कर तो ली, लेकिन अब एक पखवाड़ा बीत जाने के बाद भी यह खरीद एजेंसी के अधिकारियों के गले की फांस बन गई है। खरीदी गई सरसों माल गोदामों तक नहीं पहुंचने के कारण जहां किसानों को पेमेंट नहीं हो पा रही है तथा आड़तियों को भी नुकसान उठाना पड़ रहा है। दक्षिण Haryana की महेंद्रगढ़ जिले की मंडियों की बात करें तो अब भी करीब एक दशमलव दो पांच लाख बैग सरसों की मंडियों में पड़े हुए हैं, जिन पर बार बार बरसात की मार पड़ रही है। इससे जिले के किसानों का करीब 40 से 45 करोड़ रुपए फंसा हुआ है। रिकॉर्ड तोड़ आवक होने से सरसों अब भी मंडियों में पड़ी हुई है। जिले की नांगल चौधरी, सतनाली, कनीना मंडी जहां क्लियर हो चुकी है, वहीं नारनौल, अटेली और महेंद्रगढ़ के अनाज मंडियों में अब भी सरसों का उठान नहीं हो पाया है। नियम के अनुसार बात करें तो जो सरसों माल गोदाम में पहुंच रही है उसका रिकॉर्ड तैयार होने के बाद ही किसानों को पेमेंट डाली जा रही है। इन हालातों में काफी सरसों मंडियों में बकाया रहने से जिले के सैकड़ों किसान अब भी पेमेंट से वंचित हैं। यह बकाया राशि करीब चालीस से पैंतालीस करोड़ रुपए बनती है। किसान बार बार फोन करके पेमेंट आने की बात अधिकारियों से करते रहते हैं। Haryana में डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने दो और सड़कों को मंजूरी दे दी है। इन सड़कों के निर्माण में तिरपन करोड़ रुपए खर्च आएगा। हालांकि इन सड़कों के निर्माण से सूबे के पांच जिलों को सीधा फायदा पहुंचेगा। झज्जर से बादली तक की सड़क में उन्नीस करोड़ रुपए का खर्च आएगा। यह सड़क अठारह किलोमीटर लंबी होगी। वहीं रेवाड़ी सोहना पलवल एनएच नौ सौ उन्नीस सड़क का भी Haryana सरकार विस्तार करने जा रही है। तेईस किलोमीटर की सड़क पर लगभग चौंतीस करोड़ रुपए का खर्च होगा। डिप्टी सीएम ने अधिकारियों को दोनों सड़कों पर जल्दी से काम शुरू करने के निर्देश जारी कर दिए हैं। वहीं हिसार में पुराने दिल्ली हिसार सिरसा रोड पर लोक निर्माण विभाग के द्वारा करीब साढ़े आठ किलोमीटर लंबा एलिवेटेड रोड बनाया जाएगा। यह रोड सिरसा चुंगी से लेकर जिंदल फैक्ट्री के पास फ्लाईओवर तक बनेगा। इसमें सात एंट्री पॉइंट होंगे तो वहीं सात एग्जिट पॉइंट भी होंगे। जिला आयुष समिति पानीपत में डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। जो भी इन पदों के लिए इच्छुक हैं वे इन पदों के लिए अप्लाई कर सकता है। आपको बता दें कि यह भर्ती अनुबंध आधार पर की जाएगी। महिला व पुरुष दोनों वर्गों के उम्मीदवार अपने आवेदन भेज सकते हैं। जो भी उम्मीदवार इन पदों पर भर्ती के लिए इच्छुक हैं वह अपने आवेदन भारतीय डाक के जरिए भेज सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि बारह जून दो हजार तेईस तय की गई है। आवेदकों को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना है, यानी ये भर्ती निःशुल्क फ्री है। आयु सीमा अठारह वर्ष से लेकर बयालीस वर्ष के बीच निर्धारित की गई है। इन पदों के लिए उम्मीदवारों को ऑफलाइन आवेदन करने होंगे। उम्मीदवारों से विनम्र निवेदन भी है कि भर्ती के लिए आवेदन करने से पहले आधिकारिक विज्ञापन जरूर देख लें। चेन्नई सुपर किंग्स ने आईपीएल 2023 का खिताब जीत लिया है। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेले गए रोमांचक फाइनल में चेन्नई सुपर किंग्स ने गुजरात टाइटंस को पांच विकेट से हरा दिया। 25 गेंद पर सैंतालीस रन बनाने वाले Devon Conway player of the match रहे। वहीं चेन्नई सुपर किंग्स को आखिरी दो गेंदों पर 10 रन की आवश्यकता थी। रविंद्र जडेजा ने पांचवी गेंद पर छक्का तो वहीं आखिरी गेंद पर चौका जमाकर चेन्नई सुपर किंग्स को पांचवी बार आईपीएल चैंपियन बना दिया। इसी के साथ कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने सबसे ज्यादा आईपीएल खिताब जीतने के मामले में रोहित शर्मा की बराबरी कर ली है। रोहित ने अपनी कप्तानी में मुंबई को पांच बार विजेता बना दिया है। अब धोनी भी चेन्नई को पांच बार चैंपियन बना चुके हैं। चेन्नई ने इससे पहले साल 2010, 11, 2018 और 2021 में खिताब अपने नाम किया था।
हफ्ते के पहले कारोबारी दिन शेयर बाजार में तेजी देखने को मिली। सेंसेक्स तीन सौ चौवालीस अंकों की तेजी के साथ बासठ हजार आठ सौ छियालीस के स्तर पर बंद हुआ। निफ्टी की बात करें तो निन्यानवे अंकों की तेजी दिखाई दी, ये अठारह हजार पाँच सौ अठानवे के स्तर पर बंद हुआ। सेंसेक्स के तीस शेयरों में से बीस में तेजी तो वहीं दस में गिरावट देखने को मिली है। शेयर बाजार में जारी तेजी के चलते भारतीय शेयर बाजार एक बार फिर से दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा स्टॉक मार्केट बन गया है। जनवरी में फ्रांस ने भारत को पीछे छोड़ते हुए ये पोजीशन हासिल कर ली थी। वहीं कच्चे तेल यानी ब्रेंट क्रूड का भाव अस्सी डॉलर के करीब पहुंच गया है। सोने के दाम में आज गिरावट दर्ज की गई है, वहीं चांदी के दाम में उछाल देखने को मिला है। राष्ट्रीय स्तर पर नौ सौ निन्यानवे शुद्धता वाले चौबीस कैरेट के दस ग्राम सोने की कीमत की बात करें तो उनसठ हजार नौ सौ तिहत्तर रुपए पर पहुंच गई है, जबकि नौ सौ निन्यानवे शुद्धता वाली चांदी की कीमत सत्तर हजार नौ सौ उनहत्तर रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच चुकी है। वहीं एक डॉलर का रेट बयासी रुपए अट्ठावन पैसे के स्तर पर बंद हुआ। आज खबरों में इतना ही। देखते रहिए आपका अपना Haryana का सबसे बेहतरीन news channel C W B Hindi news. नमस्कार।